Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली हाई कोर्ट के एक लेटेस्ट जजमेंट की, जो कि बहुत ही ज़्यादा अहम है, जहां पर दिल्ली हाई कोर्ट ने ऐसे सवाल का जवाब दिया, पुलिस ऑफिसर पर किस तरह के केस किए जाने चाहिए और किस तरह के केस सुनवाई योग्य नहीं होते। तो वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हाल ही में दिल्ली हाई कोर्ट ने एक केस पर सुनवाई की और ये सुनिश्चित कर दिया कि एक पुलिस अधिकारी को परेशान करने वाली किसी भी तरह की पिटीशन पर विचार नहीं करना चाहिए। इस केस की सुनवाई जस्टिस सुब्रमण्यम प्रसाद कर रहे थे। उन्होंने कहा कि देश के हर एक नागरिक को सुरक्षा प्रदान करना राज्य का कर्तव्य होता है, लेकिन कोर्ट को ये भी सुनिश्चित करना चाहिए कि कुछ इस तरह की पिटीशन भी कोर्ट में दायर हो जाती हैं जो कि पुलिस ऑफिसरों को परेशान करने के लिए होती हैं। इस तरह की याचिकाओं पर सुनवाई नहीं की जानी चाहिए। कोर्ट में एक याचिका दायर की गई थी जिसमें कि पुलिस आयुक्त दिल्ली को एक महिला एसआई के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई करने के निर्देश की मांग की गई थी, जिसमें कि दो लापता नाबालिग लड़कियों के किडनैपिंग और रेप के मामले में ठीक से जांच नहीं की थी। याचिका में ये आरोप लगाया गया था कि महिला एसआई ने नाबालिग लड़कियों और उनके परिवार के सदस्यों को धमकाया था। इस मामले में सभी फैक्ट को ध्यान से पढ़ते हुए अदालत ने पाया कि पीड़ितों के परिवार और आरोपी उसके परिवार के बीच कई एफआईआर और क्रॉस एफआईआर दर्ज की गई थी और दोनों परिवार एक दूसरे के विरोधी थे। कोर्ट ने कहा कि इस मामले पर नज़र डालते हुए ऐसा लगता है कि याचिकाकर्ताओं का परिवार कोर्ट की कार्रवाई का इस्तेमाल पुलिस की एक विशेष तरीके से जांच करने और दूसरे मामलों से निपटने के लिए दबाव बनाने के लिए कर रहा है। मामला ये था कि ऑफिसर पीड़िता के घर आए और उसे और उसके माता-पिता को ये कहते हुए धमकी दी कि उन्होंने आधारहीन मामला दर्ज कराया है और ये मामला उन्हें वापस ले लेना चाहिए। मामले में देखा गया कि याचिकाकर्ताओं को सीसीटीवी फुटेज में लगभग 9 बजे अपने घर से निकलते देखा गया था और उनके सीडीआर का विश्लेषण किया गया था, जिसमें ये पाया गया कि वो रिलेटेड डेट्स को अपने माता-पिता के साथ लगातार संपर्क में भी थे। यह भी पता चला कि याचिकाकर्ताओं का अपहरण नहीं हुआ था और वो दोनों अपने दो पुरुष मित्रों के साथ थे और इस बात की भी पुष्टि की गई कि याचिकाकर्ताओं की किसी तरह की किडनैपिंग नहीं हुई थी, वो अपने दो मेल फ्रेंड्स के साथ लुधियाना गए थे। इस मामले की पुष्टि सोशल मीडिया के एक पोस्ट से की गई थी, जहां पर उन्होंने अपने मेल फ्रेंड्स के साथ कुछ फोटोज़ अपलोड की थी, जिससे ये पता चलता है कि उनका किसी तरह से किडनैपिंग या रेप नहीं हुआ था, जिसकी वजह से इस मामले का निस्तारण कर दिया गया। इस तरह से सभी फैक्टों को देखते हुए दिल्ली हाई कोर्ट ने इस मामले को खारिज कर दिया। होप फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।